वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस का बजट पेश करने के दौरान वित्त मंत्री nirmala sitharaman को संसद में विपक्ष के विरोध का भी सामना करना पड़ा। बजट पेश करने के दौरान वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने जैसे ही कहा कि हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए प्रतिबद्ध है, वैसे ही विपक्षी दल के नेता लोकसभा में हंगामा करने लगे। विपक्ष के नेताओं ने दिल्ली में धरना दे रहे किसानों की ओर सरकार का ध्यान आकृष्ट कराते हुए सदन में जमकर नारेबाजी की। कृषि कानून वापस लो के लगे नारे। विपक्षी सांसदों का हंगामा देखते हुए वित्त मंत्री को कुछ मिनट तक अपना भाषण भी रोकना पड़ा। इस दौरान विपक्षी दलों के नेता कृषि कानून वापस लो के नारे लगा रहे थे। कुछ देर के बाद वित्त मंत्री ने अपना भाषण शुरू किया और विपक्ष को भी हमला बोला। एम एस पी पर खरीद की प्रक्रिया जारी रहेगी। वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने किसानों को भरोसा दिलाया कि न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीद की प्रक्रिया जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि किसानों के उत्पाद की खरीद प्रक्रिया जारी रहेगी। वित्त मंत्री ने कहा कि साल दो हज़ार बीस इक्कीस में किसानों से एक दशमलव सात दो लाख करोड़ रुपए का धान खरीदा गया। आंकड़ा बताकर विपक्ष पर पलटवार। गेहूं की चर्चा करते हुए वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने कहा कि दो हज़ार तेरह चौदह में किसानों को कुल तैंतीस हजार आठ सौ चौहत्तर करोड़ रुपए दिए गए थे, जबकि दो हज़ार उन्नीस बीस में यह आंकड़ा बढ़कर बासठ हजार करोड़ से ज्यादा हो गया है। वहीं दो हज़ार बीस इक्कीस में इसमें और भी इजाफा हुआ और ये आंकड़ा बढ़कर पचहत्तर हजार पचास करोड़ हो गया। इससे तैंतालीस दशमलव तीन छह लाख किसानों को फायदा हुआ। गिनाई मोदी सरकार की उपलब्धियां। धान की खरीद पर चर्चा करते हुए वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने कहा कि दो हज़ार तेरह चौदह में धान के किसानों को लगभग चौसठ हजार करोड़ रुपए उपज खरीद के एवज में भुगतान किए गए थे। दो हज़ार उन्नीस बीस में यह आंकड़ा बढ़कर एक दशमलव चार एक लाख करोड़ हो गया, जबकि दो हज़ार बीस इक्कीस में इस आंकड़े में और इजाफा हुआ और यह आंकड़ा बढ़कर एक दशमलव सात दो लाख करोड़ रुपए हो जाने की उम्मीद है। वित्त मंत्री ने कहा कि इससे एक दशमलव पांच चार करोड़ किसानों को फायदा होने की उम्मीद है। दाल की खरीद में भी हुआ इजाफा। वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने कहा कि इसी अनुपात में दाल की खरीद में भी इजाफा हुआ है। साल दो हज़ार तेरह चौदह में दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए की दाल खरीदी गई थी, जबकि दो हज़ार उन्नीस बीस में सरकार ने किसानों से आठ हजार दो सौ पिचासी करोड़ रुपए की दाल खरीदी। वहीं दो हज़ार इक्कीस में इसके दस हजार पाँच सौ तीस करोड़ रुपए हो जाने की उम्मीद है। बहरहाल nirmala sitharaman के ऐलान का किसानों पर कितना असर पड़ता है और आंदोलन कब तक खत्म होता है, ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि किसान तीनों कृषि बिल को रद्द कराने को लेकर अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं। लाइव सिटीज के साथ आप बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Facebook पेज को जरूर लाइक करें। धन्यवाद।